एवरीवन, आज हम बात करेंगे पीएच स्केल के बारे में। पीएच स्केल क्या होती है, सबसे पहले बात करते हैं पीएच। ये जो वर्ड है हमारे पास पीएच, इसका मतलब क्या है? तो पीएच का जो मतलब होता है वो होता है पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन से। तो पीएच से हमारा मतलब होता है पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन, ये इसकी फुल फॉर्म है। तो हमारे पास एक पीएच स्केल है जिससे हम क्या करते हैं, अगर हमें कोई भी सब्सटेंस गिवन है तो हम ये बता सकते हैं कि वो सब्सटेंस एसिडिक है, बेसिक है, न्यूट्रल है और वो कितना एसिडिक है, वो हाईली एसिडिक है या वीक Acid है या फिर मॉडरेट Acid है या हाईली बेसिक है, वीक बेसिक है, मॉडरेट बेसिक है या न्यूट्रल है। ये सब हम पीएच स्केल से मेजर करके बता सकते हैं। चलिए पीएच स्केल के बारे में बात करते हैं। तो पीएच स्केल हमारे पास एक स्केल है जिसमें हमारे पास जीरो से फोर्टीन तक की वैल्यूज गिवन होती हैं। इस तरह से जैसे पीएच इसके लिए बनी हुई है, जीरो से लेके फोर्टीन तक की वैल्यू गिवन है। अगर कोई सब्सटेंस सेवन पीएच शो कर रहा है, इसका मतलब वो सब्सटेंस क्या है, न्यूट्रल है। और सेवन से जब हम जीरो की तरफ बढ़ते हैं तो एसिडिक कैरेक्टर इंक्रीज होता है, और सेवन से हम फोर्टीन की तरफ बढ़ते हैं तो acidic character sorry basic character क्या होता है, इंक्रीज होता है, मतलब एसिडिक कैरेक्टर डिक्रीज हो जाएगा। मान लीजिए अगर किसी सब्सटेंस का पीएच जो है वो सिक्स है, अगर सिक्स पीएच है, पीएच है, इसका मतलब वो क्या है, वीक Acid है। और जैसे जैसे हम जीरो की तरफ बढ़ेंगे एसिडिक कैरेक्टर क्या होगा, बढ़ेगा। अब मान लीजिए एक सब्सटेंस का पीएच जो है वो थ्री या फोर है, तो इसका मतलब वो क्या है, मॉडरेट Acid है, ना ज्यादा हार्मफुल है ना ज्यादा वीक है। अगर किसी का पीएच वन आया Acid का, तो इसका मतलब वो क्या है, वो हाईली एसिडिक है नेचर में। ऐसी अगर हम बात करें किसी सब्सटेंस का पीएच अगर नाइन आता है तो वो वीक बेस है, अगर किसी का इलेवन या ट्वेल्व आता है तो वो मॉडरेट बेस होगा, और अगर किसी का पीएच थर्टीन या फोर्टीन आता है तो वो क्या होगा, हाईली बेसिक होगा। क्लियर हुआ? तो पीएच जो होता है वो इन्वर्सली होता है H plus की कंसंट्रेशन के। देखिए H plus की कंसंट्रेशन हमें बताती है कि वो कितना पावरफुल Acid है। अगर H plus की कंसंट्रेशन ज्यादा है तो इसका मतलब वो क्या है, स्ट्रॉन्ग Acid है, और स्ट्रॉन्ग Acid होगा तो पीएच क्या होगा, कम होगा। तो इन्वर्सली हो गया ना, H plus की कंसंट्रेशन जितनी ज्यादा है उसका मतलब जितनी ज्यादा कंसंट्रेशन H plus की कंसंट्रेशन जितनी ज्यादा, इसका मतलब एसिडिक कैरेक्टर भी उतना ही ज्यादा होगा। इसका मतलब वो स्ट्रॉन्ग Acid होगा, और स्ट्रॉन्ग Acid का पीएच क्या होता है, कम, तो पीएच उतना ही कम होगा। तो ये ऊपर और ये नीचे इन्वर्सली हुआ ना, तो H plus की कंसंट्रेशन जितनी ज्यादा होगी पीएच क्या होगा, उतना ही कम होगा। न्यूट्रल सॉल्यूशन के लिए पीएच कितना होता है, सेवन। अब बात करते हैं पीएच में आगे जाके। एसिडिक सॉल्यूशन के लिए पीएच जो होता है वो हमेशा लेस देन सेवन होता है, हमने भी बात की। अगर फोर टू सेवन होता है तो वो वीक Acid होता है, टू से फोर में मॉडरेट Acid होता है, और जीरो से टू में वो स्ट्रॉन्ग Acid होता है। सेम सिनेरियो बेसिक सॉल्यूशन के लिए भी है। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज है कि जब जब हम डाइल्यूशन करते हैं तो पीएच जो होता है वो एसिडिक सॉल्यूशन का वो इंक्रीज हो जाता है। कैसे इंक्रीज होता है, क्या है इस लाइन का मतलब, डीप में समझेंगे। देखिए मैंने बोला कि जैसे जैसे हम डाइल्यूशन करेंगे, डाइल्यूशन कर रहे हैं, इसका मतलब पहले क्या रहा होगा, वो कॉन्सेंट्रेटेड रहा होगा। पहले क्या था, कॉन्सेंट्रेटेड था, बाद में क्या हो गया, डाइल्यूट हो गया। पहले कॉन्सेंट्रेटेड था, हमने क्या किया, हमने डाइल्यूशन किया। क्या किया, डाइल्यूशन। यही तो बोल रहे हैं हम कि on dilution pH of acidic solution decreases. तो ये Acid का सॉल्यूशन है, कंसंट्रेटेड Acid का, तो इसका पीएच क्या होगा, इसका पीएच होगा ज्यादा। क्या होगा, ज्यादा, क्योंकि कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन है, स्ट्रॉन्ग सॉल्यूशन है, तो स्ट्रॉन्ग Acid है, तो पीएच की वैल्यू बहुत कम होगी, जीरो वन टू के आसपास। तो अब हमने डाइल्यूशन किया, डाइल्यूशन करेंगे। अब हम अगर डाइल्यूशन कर रहे हैं तो वो Acid क्या होगा, पतला होगा, वीक हो जाएगा ना। तो वीक Acid का पीएच क्या होता है, ज्यादा होता है, क्योंकि वीक Acid का पीएच कितना होता है, फोर टू सेवन के बीच में, और स्ट्रॉन्ग Acid का जीरो से टू के बीच में। तो पहले Acid जीरो से टू के बीच में था, अब फोर टू सेवन के बीच में आ गया। तो जैसे हमने डाइल्यूशन किया, पीएच क्या हुआ, इंक्रीज हुआ। पीएच क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। तो यहाँ पे हमने बोला on dilution pH of acidic solution increases. तो हम इस तरह से भी समझ सकते हैं। और बेसिक के लिए उल्टा होता है, on dilution pH of basic solution decreases. यही कॉन्सेप्ट है, बस उल्टा लगाना है। चलिए अब हम बात करते हैं यूनिवर्सल इंडिकेटर की। तो यूनिवर्सल इंडिकेटर क्या होता है कि यहाँ पे नंबर्स हमें गिवन नहीं होते यूनिवर्सल इंडिकेटर में। यूनिवर्सल इंडिकेटर में हमें कलर गिवन होते हैं। एग्जाम्पल अगर हम बात करें, मतलब डिफरेंट कलर पे वो डिफरेंट पीएच वैल्यू शो करता है। जैसे इस तरह से हमारे पास यूनिवर्सल इंडिकेटर गिवन होता है। जैसे ये हमें गिवन है, ये रेड कलर, ये ऑरेंज, ये येलो, ये ग्रीन, ये ब्लू, ये इंडिगो, वायलेट, इस तरह से। तो होता क्या है, अगर मान लीजिए हमने इस यूनिवर्सल इंडिकेटर को वाटर में डिप किया, किसमें डिप किया, वाटर में, तो वाटर जो होता है वो ग्रीन कलर प्रोड्यूस करता है यूनिवर्सल इंडिकेटर के साथ, ठीक है। तो इसका मतलब अगर कोई ग्रीन कलर प्रोड्यूस कर रहा है तो वो क्या है, वो न्यूट्रल है। इस तरह से यूनिवर्सल इंडिकेटर होता है, ज्यादा हमारा यूज नहीं होता, बस टॉपिक में सिलेबस में था तो हमने इसको भी इसमें काउंट कर लिया। अब जो हमारे पास इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है importance of pH in everyday life. अगर इस चैप्टर में सबसे ज्यादा क्वेश्चन अगर पूछे जाते हैं तो सबसे ज्यादा क्वेश्चन इस चैप्टर से पूछे जाते हैं पीएच से, उसकी एप्लीकेशन से, एंड जो हम अब केमिकल्स पढ़ने वाले हैं, कॉमन सॉल्ट जैसे कॉस्टिक सोडा हो गया हमारे पास, ब्लीचिंग पाउडर हो गया, बेकिंग सोडा हो गया, वॉशिंग सोडा हो गया, पीओपी हो गया, इन सबसे हमारे सबसे ज्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इस चैप्टर से। तो अब जो हम पोर्शन पढ़ने वाले हैं वो काफी इंपॉर्टेंट है, इसलिए ध्यान से समझना है। देखिए, importance of pH in everyday life, या जिसे हम बोल सकते हैं application of pH in everyday life. क्या क्या इसकी एप्लीकेशन होती है, कहाँ कहाँ हमें हमने पीएच का फंडा सीखा तो हमें कहाँ कहाँ इसे अप्लाई कर सकते हैं, कहाँ कहाँ हम इसे यूज कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहला है बायोलॉजिकल इंपॉर्टेंस। पीएच जो होता है ये हमारे लिए बायोलॉजिकली बहुत इंपॉर्टेंट होता है ह्यूमन बींग्स के लिए। कैसे, कहाँ हमें इसका यूज देखने के लिए मिलता है। देखिए, जब जो रेन वाटर होता है, जो रेन होती है, अगर वो नॉर्मल है, ठीक है, अगर उसका पीएच सिक्स के आसपास है तो वो नॉर्मल रेन है। लेकिन अगर उसी रेन वाटर का पीएच अगर 5.6 से कम हो जाता है तो वो रेन जो होती है, वो पानी जो होता है, वो एसिडिक हो जाता है और उसी को बोलते हैं एसिडिक acid rain क्या बोलते हैं? Acid rain नाम सुना होगा ना हमने? Acid rain हो रही है। तो वो तभी होती है जब वो रेन वाटर का पीएच जो होता है वो 5.6 से कम हो जाता है, नीचे चला जाता है तो वो एसिडिक हो जाता है वाटर तो उसी को हम बोलते हैं acid rain और जब ये acid rain का जो पानी है वो रिवर्स में जाएगा तो वो जो रिवर्स है उसके वाटर रिवर में जो पानी है उसके पीएच को भी क्या कर देगा? कम कर देगा। अब अगर रिवर का पीएच कम हो गया तो जो एक्वेटिक एनिमल्स है ना उस रिवर में, उनका सर्वाइवल क्या हो जाएगा? उनका सर्वाइवल डिफ़िकल्ट हो जाएगा। तो वो सर्वाइव नहीं कर पाते। तो जैसे हम देखते हैं न्यूज़ में भी सुनते हैं कि बरसात के मौसम में क्या हुआ है कि बहुत सारी फिशेज जो है वो समुद्र किनारे मर गई। तो वो इसीलिए होता है क्योंकि वहाँ पे जो पानी होता है उसके पीएच में चेंज होता है और वो खुद ब खुद सर्वाइव नहीं कर पाती तो मर जाती है। तो हम क्या करते हैं, हम पीएच की एप्लीकेशन को यूज़ करके हम उस रेन वाटर को न्यूट्रल करने की कोशिश करते हैं। हम क्या करते हैं, जैसे कैल्शियम कार्बोनेट वगैरह होता है, कैल्शियम कार्बोनेट क्या होता है, एक बेस होता है। तो कैल्शियम कार्बोनेट को हम एसिडिक लेक्स रिवर्स में मिला देते हैं ताकि जो रिवर का जो एसिडिक वाटर है वो क्या हो जाए, न्यूट्रल हो जाए। क्लियर हुआ इतना? तो ये हमें ध्यान में रखना है कि बायोलॉजिकल इंपॉर्टेंस इसकी काफ़ी है। अब सेकंड इसकी एप्लीकेशन हम पढ़ते हैं एग्रीकल्चर में। सेकंड इसकी एप्लीकेशन है एग्रीकल्चर में। आमतौर में हमने देखा होगा जैसे गाँव वगैरह में क्या करते हैं, जैसे लकड़ी वगैरह जलाते हैं, उसकी जो राख बचती है उसे क्या करते हैं, खेत में डाल देते हैं। या फिर हम लोग क्या करते हैं, जैसे काउडंग होता है, काउडंग को उठा के कहाँ डाल देते हैं, खेत में डाल देते हैं। तो ये भी एक कॉन्सेप्ट है। ये क्या कॉन्सेप्ट है कि सॉइल दो तरह की होती है, एक हो जाएगी एसिडिक और एक हो जाएगी बेसिक। अगर सॉइल न्यूट्रल है, सॉइल अगर सॉइल में में हमने सॉइल को अच्छे से हमने अगर उसे यूज़ करना है तो वो न्यूट्रल होना बहुत ज़रूरी है। तो हो सकता है कोई सॉइल जो है वो एसिडिक है और हो सकता है कोई सॉइल जो है वो बेसिक है। हम देख के तो पता लगा नहीं सकते ये एसिडिक है बेसिक है। तो हम क्या करते हैं, उसके सैंपल को लेके जाते हैं लैब में, थोड़ी सी मिट्टी के सैंपल को। तो वहाँ पे हम चेक करते हैं कि सॉइल एसिडिक है या फिर बेसिक है। तो मान लीजिए अगर सॉइल एसिडिक है तो हम क्या करते हैं, हम उसमें थोड़ा बेस मिला देते हैं। बेस क्या मिला सकते हैं, कैल्शियम ऑक्साइड मिला सकते हैं, क्विक लाइम, स्लेक्ड लाइम मिला सकते हैं, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को बोलते हैं स्लेक्ड लाइम, ठीक है, C A C O three limestone जिसे हम चौक बोलते हैं, ठीक है, उसे भी हम मिला सकते हैं। तो उससे क्या होता है, सॉइल जो होती है वो न्यूट्रल हो जाती है, सॉइल की एसिडिटी खत्म हो जाती है और वहां पे अच्छी खासी क्रॉप उगती है। सेकंड है हमारे पास कि अगर सॉइल एल्कलाइन है, सॉइल बहुत ज़्यादा बेसिक है, तो हम उसकी बेसिसिटी को कम करते हैं, उसमें डिकेइंग मैटर जैसे एसिडिक मटेरियल होता है ना, जैसे काउडंग वगैरह, काफ़ी टाइम पुराना काउडंग जो है एसिडिक हो जाता है, तो उसे हम डाल के क्या करते हैं, सॉइल की बेसिसिटी को कम कर देते हैं, न्यूट्रल कर देते हैं। तो यहाँ पे भी ये काफ़ी यूज़ होता है। सेकंड थर्ड इसकी एप्लीकेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो हम अपनी डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, हर घर में लगभग यूज़ होती होगी, वो है डाइजेस्टिव सिस्टम में। आप लोगों को पता है जैसे हम खाना वगैरह खाते हैं तो उसको, उसके बैक्टीरिया को मारने के लिए हमारा जो स्टोमक है वो क्या प्रोड्यूस करता है? एच सी एल सिक्रेट करता है, जो फ़ूड को डाइजेस्ट करने में मदद करता है। लेकिन कभी कभी क्या होता है कि हमने क्या किया कि कुछ ज़्यादा ही खा, ज़्यादा ही हम खा लेते हैं कभी कभी तो हमारी बॉडी जो होती है, हमारा स्टोमक ज़्यादा Acid प्रोड्यूस करता है और उस वजह से क्या होता है, हमें पेन इरिटेशन होनी शुरू हो जाती है। तो उस पेन इरिटेशन को ही हम बोलते हैं एसिडिटी। तो उससे हमें रिलीफ पाने के लिए हम क्या करते हैं, हम एंटा एंटा एसिड्स का यूज़ करते हैं। एंटा एसिड्स जैसे मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड हो गया, बेकिंग सोडा हो गया, इनो वगैरह जिसे हम बोलते हैं ना, तो उसको हम यूज़ करते हैं ताकि वो एसिडिटी जो हमारे पेट में हो रही है वो क्या हो जाए, न्यूट्रल हो जाए। क्योंकि ये एंटासिड्स क्या होते हैं, ये बेसिक होते हैं, ठीक है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट इसकी एप्लीकेशन है डेयरीज वगैरह में। डेयरीज वगैरह में क्या करते हैं, जैसे हम घर में दूध रखते हैं, एक दिन में खराब हो जाता है दूध अगर फ्रिज में ना रखें तो। डेयरीज वगैरह क्या होते हैं, वहाँ पे दूध जो होता है वो काफ़ी दिन तक जो रहता है वो सेफ रहता है। क्यों रहता है? क्योंकि जो मिल्क का पीएच होता है ना, एक नॉर्मल मिल्क का, वो 6.6 होता है। लेकिन अगर मिल्क काफ़ी टाइम तक ऐसे ही रखा जाए तो उसका पीएच जो होता है वो 6.6 से नीचे चला जाता है। तो उस वजह से मिल्क जो होता है वो फट जाता है, क्योंकि वो खट्टा हो जाता है, सोर हो जाता है। तो हम क्या करते हैं, हम उस मिल्क में कुछ ऐसे केमिकल्स मिलाते हैं जिसका उस, जिससे उसका पीएच क्या रहे, मेंटेन रहे। हम उसमें ऐसा कुछ बेस मिलाते हैं इसका उसका पीएच क्या रहे, मेंटेन रहे 6.6 के लेवल पे, तो ताकि वो दूध काफी टाइम तक क्या रहे, खराब ना हो, ठीक है। तो इसी फंडे पे डेयरीज वगैरह भी काम करते हैं। नेक्स्ट हम इसकी एप्लीकेशन देखेंगे टूथ डीके में। टूथ डीके तब स्टार्ट होता है, हमारे दांत खराब होना तब शुरू होते हैं जब हमारे माउथ का पीएच जो होता है वो 5.5 से कम हो जाता है। जब हमारे माउथ का पीएच क्या होता है, 5.5 से कम हो जाता है। तो इससे बचने के लिए हमें क्या करना पड़ता है कि हमें अपने टूथ को डेली ब्रश करना पड़ता है, ताकि टूथपेस्ट टूथपेस्ट में क्या होता है, बेसिक होता है ना, तो वो क्या करता है, उसका जो टूथ में एसिडिक एसिडिटी जो इंक्रीज हुई है वो क्या हो जाए, कम हो जाए। Because हम जब खाना खाते हैं और ब्रश नहीं करते तो हमारे मुँह में क्या रहते हैं, बैक्टीरिया, और वो बैक्टीरिया जो होते हैं वो शुगर जो होती है उसको लैक्टिक Acid में कन्वर्ट करते हैं। किसमें कन्वर्ट करते हैं, लैक्टिक Acid में। और वो लैक्टिक Acid जो होता है हमारे दांत को खराब करना शुरू करता है। तो उस Acid के इफेक्ट को न्यूट्रलाइज करने के लिए हम लोग जो है वो टूथपेस्ट यूज करते हैं, ठीक है, ताकि टूथ डीके ना हो, वो न्यूट्रल रहे। सेल्फ डिफेंस में एनिमल्स और प्लांट्स में भी पीएच का काफी इंपॉर्टेंट रोल है। कैसे है देखिए, जैसे बी स्टिंग होती है, हनी बी होती है ना, उसकी जो स्टिंग होती है उसमें Acid होता है। तो जब वो हमें काटती है, जब वो स्टिंग हमारी स्किन में डा, डालती है तो हमें क्या होती है, पेन और इरिटेशन होती है। तो उसके इफेक्ट को न्यूट्रलाइज करने के लिए, because उसकी स्टिंग में हमारे पास Acid है, तो उसके इफेक्ट को अगर हमें न्यूट्रलाइज करना है तो हमें वहाँ पे बेस से रब करना पड़ेगा। तो हम बेकिंग सोडा वगैरह वहाँ पे लगाते हैं तो वो जो पेन और इरिटेशन है वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है। सिमिलरली जो येलो वास्प होती है, वो येलो कलर वाली वास्प होती है ना, तो उसके जो स्टिंग होती है, उसमें एक एल्कलाइन लिक्विड होता है मतलब उसमें एक बेसिक लिक्विड होता है। तो जब वो हमें डंक मारती है, हमें स्टिंग हमारी स्किन में डालती है तो हम क्या करते हैं वहाँ पे माइल्ड Acid कोई हल्का फुल्का Acid जैसे विनेगर हो गया, उससे अगर हम रब करें तो हमें आराम मिलता है पेन और इरिटेशन में। क्लियर हुआ? तो वो न्यूट्रलाइज हो जाता है। तो ये सब हमारे आज की कहानी थी पीएच के बारे में। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी पीएच के बारे में। पीएच क्या होता है, पीएच स्केल क्या होती है, कौन से कहाँ तक नंबर होते हैं, कौन सा नंबर किस कैरेक्टर को शो करता है, acidic, moderate acidic, weak acidic, strong acidic, और इसकी हमारी डेली लाइफ में क्या इंपॉर्टेंस होती है। तो आज हमने इसी के बारे में खुल के बात की पीएच के बारे में। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे सॉल्ट हाइड्रोलिसिस के बारे में और सॉल्ट हाइड्रोलिसिस से बनने वाले केमिकल्स के बारे में। अगर आपको ये वीडियो पसंद हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और चैनल अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।